जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, सिर्फ एक नींबू से आप माता काली की सिद्धि को मात्र 11 दिन में ही प्राप्त कर सकते हो, सात लौंग के साथ। जी हाँ भक्तों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसा सबसे अनेक तरीका बताने जा रही हूँ माता की सिद्धि को प्राप्त करने का। यदि आप इस तरीके को इस्तेमाल करते हैं और माँ भगवती महाकाली की सिद्धि को प्राप्त करना चाहते हैं तो इसी तरीके से आप माता की सिद्धि को 11 दिन में प्राप्त कर सकते हैं। आगे आपकी ज़िंदगी में आपको सिद्धि करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और ये कार्य आप अपनी पूजा पाठ के समय भी कर सकते हैं। तो ये जो मैं आपको कार्य बताने जा रही हूँ बहुत सिंपल है। मैंने माता कामाख्या की सिद्धि करी थी तो मैंने यही कार्य किया था। अनेक देवियों की अगर आप सिद्धि करना चाहते हैं, सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप इसी कार्य से माता काली, माता दुर्गा, माता मसानी, अनेक देवियों की सिद्धियों को प्राप्त कर सकते हैं। तो केवल ये जो वीडियो है सिर्फ देवी भक्तों के लिए है, क्योंकि कलयुग में देवी भक्त सबसे पहले माता की सिद्धि को ही प्राप्त करना चाहते हैं, क्योंकि जब तक हमारे पास किसी भी देवी की सिद्धि नहीं होगी तब तक हम जीवन में कुछ नहीं कर सकते। सबसे पहले हमें देवी की सिद्धि को प्राप्त करना पड़ता है और सिद्धि को अपने घर में जागृत भी करना पड़ता है। तो ये कार्य करने से आपको दोनों चीज़ मिल जाएगी, जैसे माता की सिद्धि भी मिल जाएगी और आपके घर में माता महाकाली इसी सिद्धि के ज़रिए से जागृत भी हो जाएंगी। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो जी आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि अगर आप लास्ट तक देखोगे तो आप माता की सिद्धि को जल्द से जल्द प्राप्त कर लोगे और पूरी तरीके से आपके समझ में भी आ ही जाएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपके पास आधा अधूरा ज्ञान आएगा और आपको पूरी तरीके से समझ में ही नहीं आएगा कि कैसे इस कार्य को करना है, कैसे माता की सिद्धि को प्राप्त करना है। तो जी जब आप ये कार्य करोगे तो आपको सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। तो आपको कैसे पता चलेगा वो भी मैं आपको वीडियो में ही बताऊंगी। तो चलिए पहले मैं आपको बता देती हूँ कैसे आपको ये कार्य करना है।
तो जी आप लोगों को इस कार्य को करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होने वाली है और दो चीज़ें वो ऐसी हैं जिसे हम नॉर्मली अपनी पूजा पाठ में भी इस्तेमाल करते ही हैं। जैसे कि पहली चीज़ एक नींबू, दूसरी चीज़ सात लौंग, ठीक है। अब आपको करना क्या है, जब आप ये कार्य करेंगे तो गुप्त तरीके से करेंगे, क्योंकि कभी भी किसी भी देवी या देवता की हम जब सिद्धि प्राप्त करने के लिए कोई भी साधना, मंत्र जाप, पूजा पाठ करते हैं तो हम उसे गुप्त तरीके से ही रखते हैं, क्योंकि गुप्त से रखेंगे तो हमारी जो साधना सिद्धि होती है इसमें कोई विघ्न नहीं आता, किसी भी तरह की परेशानी दिक्कत नहीं आती है, ना ही कोई उल्टी सुल्टी चीज़ें आती है। तो इसलिए सिद्धि साधना करते समय हमें हर चीज़ों को गुप्त रखना पड़ता है। हम ये भी नहीं बताते किसी को कि हाँ हम माता की सिद्धि कर रहे हैं, हाँ हम देवता की सिद्धि कर रहे हैं। ये चीज़ें बिल्कुल बताने की नहीं होती। तो आपको भी ये कार्य बिल्कुल गुप्त तरीके से करना पड़ेगा। यदि आप किसी को बताते हैं तो आपकी सिद्धि में कहीं ना कहीं कुछ भी गलत हो सकता है, या फिर आपको, आप तो करोगे अपनी तरफ से लेकिन आपको प्राप्त नहीं भी होगी। तो इसलिए आप इस बात का सबसे पहले ध्यान रखें। तो एक नींबू लेके आप लोगों को नींबू के ऊपर ये सात लौंग जो है गाड़नी है, ठीक है। सात लौंग आपको साबुत साबुत फूल वाली लेनी है, जिसके ऊपर फूल नहीं होता वो वाली लौंग मत लेना, क्योंकि वो चढ़ाई नहीं जाती देवी देवताओं को। जिसके ऊपर फूल होता है वही लौंग देवी देवताओं को चढ़ाई जाती है। तो जी आपको सात लौंग नींबू के अंदर गाड़नी है, और वो भी जब एक लौंग लोगे उसे गाड़ोगे तो माता का मंत्र बोल के गाड़ोगे। कौन सा मंत्र? ओम क्रीम कालिकाय नमः, ठीक है। इस बीज मंत्र को बोल के आप सातों लौंगों को नींबू के अंदर गाड़ दोगे, थोड़ा थोड़ा सा स्पेस दे के। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आप लोगों को नींबू को लाल सिंदूर में लगा लेना है पूरा। जैसे कि छोटी कटोरी में आप लाल सिंदूर ले लेना, ठीक है। नींबू को लाल सिंदूर में डाल देना और उसे चारों तरफ से ऐसे घुमा लेना, मतलब सिंदूर में बिल्कुल लाल हो जाए पूरा नींबू। इस तरीके से आपको ये कार्य करना पड़ेगा। अब उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको अपने घर के मंदिर में अपने ऊपर से नींबू को ग्यारह बार आप उतार लेना या फिर सात बार उतार लेना, ठीक है। उतार के सीधी तरफ से, जैसे सर से लेके पैर तक उतारने के बाद अपने घर के मंदिर में दो कपूर जलाना और माता को ये चढ़ा देना।
अब आपको चढ़ाते समय बोलना है, हे माता काली, मैं आपकी ग्यारह दिन की साधना उठा रहा हूँ और मैं इस ग्यारह दिन की साधना में आपको आपकी सबसे प्रिय भेंट दूँगा, जैसे कि नींबू की और लौंग की, ठीक है? तो ये आपको बताना है और मैया मुझे अपनी सिद्धि प्राप्त कराइए, योगिनी शक्तियाँ प्राप्त कराइए। बस आपको इतना माता को ये चढ़ाते समय बोल देना है। उसके बाद से आप देखना, जब ये पहले दिन आप कार्य करोगे तो ये आपको प्रतिदिन यानी ग्यारह दिन तक चढ़ाना है। देखिए, इसमें आपका कोई पैसा नहीं खर्च होने वाला। नॉर्मल जितने भी माँ काली के भक्त हैं उनके घर में ये चीज़ें होती हैं, तो वो इसी का इस्तेमाल करके क्यों ना माता की सिद्धि को प्राप्त करें। तो ये आपके लिए एक अच्छा मौका है और ये आपको मैंने बता दिया है कैसे कैसे करना है। तो देखिए, जब आपको माता की सिद्धि मान लो सौ में से पचास परसेंट प्राप्त हो जाएगी तो आपको माता एक दिन बाद, दो तीन दिन बाद दिखनी शुरू हो जाएगी। और जब जब आप माता को नींबू की ये बलि देंगे तो आपके नींबू में बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ आने लगेंगी चर चर की, ठीक है। और इस तरह से आपको आठवें या नौवें दिन में महसूस हो जाएगा पूरी तरह की माता आपके साथ है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, आपकी समझ में आ गया होगा। अगर कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करें।